तो welcome all class ninth और 11th के लिए जो बहुत बड़ी खबर निकल कर आई है वो ये है कि कक्षा नौ और 11th मतलब कि कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं के, या यूँ कह लो class 9th और 11th के एनुअल EXAMS वार्षिक परीक्षा नहीं होगी। तो ये बात अभी निकल कर आई है और काफ़ी बड़ी खबर है। लेकिन अब जो सबसे बड़ी चिंता आपको सता रही होगी वो ये कि आपका रिज़ल्ट या आपका परिणाम कैसे बनेगा। तो उसका तरीका ये बताया गया है, कक्षा दसवीं के तरीके से ही बनाया जाएगा रिजल्ट। अब कक्षा दसवीं का तरीका क्या है? देखो, कक्षा दसवीं की परीक्षाएं हम सबको पता है कि जो एग्ज़ाम थे, बोर्ड एग्ज़ाम, वो रद्द हो गए हैं। तो उसके बदले जो तरीका निकाला गया था वो ये था कि कक्षा दसवीं का ऑब्जेक्टिव टाइप या यूँ कह लो वैकल्पिक तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसके बाद उनका रिजल्ट बनाया जाएगा, जिसमें वैकल्पिक प्रश्न या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का रिजल्ट और साथ में इंटरनल असेसमेंट जो आपके स्कूल में होती है उन दोनों को मिलाकर रिजल्ट बनाया जाएगा। तो कुछ इसी तरीके से 9th का और 11th का रिजल्ट बनाया जाएगा, जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। जाहिर सी बात है कि अब परीक्षा रद्द हो गई है, नहीं होनी है तो ऑनलाइन ही पूछे जाने हैं और उसके बाद आपके इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स उसमें जोड़े जाएंगे। अब जो सबसे बड़ी बात है, अगर कोई दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल में है तो मैं उसको पहले ही बता दूं उस स्टूडेंट को कि जिस तरह मैं भी दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा रहा हूं कि अभी हमने जो आपके मिड टर्म एग्ज़ाम हुए थे जिसका रिज़ल्ट हमारे को अपलोड करना था 19 अप्रैल तक, 19 अप्रैल तक, उसमें आपके प्रोजेक्ट के मार्क्स, जो आपके प्रोजेक्ट के मार्क्स चढ़ाने थे वो अभी नहीं चढ़ाए गए हैं क्योंकि ऑर्डर नहीं आया था। तो इसका मतलब साफ है कि अभी ये जो खबर मिली है, इस खबर को हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं मनीष सिसोदिया जी, उन्होंने ट्विटर हैंडल से दिया है। तो ये सूचना अभी सूचना के आधार तक है। जो इसका फुल प्रूफ ऑर्डर आता है डिपार्टमेंट का, वो जब आएगा तो उसको मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। उसमें आपका फाइनल पता लग जाएगा कि कितने मार्क्स के ऑब्जेक्टिव होंगे, कितने मार्क्स इंटरनल के होंगे, कितने मिड टर्म के होंगे, कैसे कैसे रिजल्ट बनेगा। ये सब फुल प्रूफ जो ऑर्डर आता है डिपार्टमेंट का उसमें मिलेगा। तो अभी के लिए बस ये आया है, ट्विटर हैंडल से जानकारी मिली है कि कक्षा 9वीं 11वीं के एग्जाम नहीं होंगे और 10वीं के तरीके से ही रिजल्ट बनाया जाएगा। अब प्रोजेक्ट के नंबर कैसे चढ़ेंगे, कितने चढ़ेंगे, इंटरनल असेसमेंट कितना होगा, ऑब्जेक्टिव कितना होगा, मिड टर्म के कितने होंगे, ये पूरी जानकारी पूरे ऑर्डर पर आएगी और जब आएगी तो मैं आपको ज़रूर दे दूंगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कि आपके EXAMS नहीं होंगे जो एनुअल EXAMS होने थे और रिजल्ट कैसे बनेगा। फाइनल ऑर्डर आने पर मैं ज़रूर आपको सूचना दे दूंगा। तो जल्दी मिलेंगे हम अगली वीडियो में। मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं political science 90 plus marks.